यार काफी दिनों से मुझे कमेंट्स आ रहे थे कि हमें एक डेडिकेटेडली स्पेशल वीडियो बनाना चाहिए जिसमें हम सिर्फ boat की बेस्ट स्मार्ट वॉचेस कवर करें, क्योंकि मैं ऑलरेडी ऐसा ही कंटेंट बना चुका हूं जिसमें मैंने boat के बेस्ट ट्रू वायरलेस ईयरबड्स और boat के बेस्ट हेडफोन्स को कवर किया है। अगर आपको चेकआउट करना है तो हमारे वीडियो लिस्ट में आके चेकआउट करके उनको देख सकते हैं। और इस वीडियो में हम बात करेंगे five best smart watches by boAt brand, जो कि आप दो हजार रुपए से लेकर पांच हजार रुपए के बीच में कंसिडरेशन में रख सकते हैं। So hello everyone, this is Mohit Prithiani and welcome to our channel Mr LazyTech. हम स्टार्ट करेंगे सबसे कम प्राइसिंग वाले स्मार्ट वॉच के बारे में। धीरे धीरे करके हम प्राइसिंग बढ़ाते जाएंगे क्योंकि सबके अलग अलग डिस्प्ले है, लुक एंड फील है, अलग अलग पर्पस है, अलग अलग फीचर्स हैं, ताकि वीडियो के एंड तक आप आराम से पहुंचते पहुंचते डिसाइड कर पाए मेनली आपके बजट के हिसाब से, लुक एंड फील के हिसाब से, आपके पर्पस के हिसाब से आपको कौन सी स्मार्ट वॉच चाहिए, उस हिसाब से आप परचेज भी कर सकते हैं। So hope you like this one and if you are new to our channel, kindly subscribe our channel, hit the like button, comment, share as much as possible so we can make more good stuff for you all. So let's get started. Coming to the first on the list, we have boAt Wave Pro smartwatch. इसका प्राइस है अप्रॉक्सीमेटली ट्वेंटी नाइन हंड्रेड रुपीज, लेकिन ऑफर्स या डील्स आते हैं इसको आप आराम से ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज के आसपास ग्रैब कर सकते हैं। इसमें आपको वन पॉइंट सिक्स नाइन इंचेस का स्क्वायर बड़ा आपको डिस्प्ले मिल जाएगा, HD Display. साथ ही में इसमें आपको ट्वेंटी एम एम के प्रॉपर सिलिकॉन स्ट्रैप्स मिल जाएंगे, क्वालिटी से कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं किया गया है। पूरी आपको यहाँ पे पॉलीकार्बोनेट मटेरियल की बॉडी मिल जाएगी। एंड इसका प्लस पॉइंट यह है कि इसमें आपको Live Cricket Scores का ऑप्शन मिलने वाला है। अगर आप boat क्रेस्ट एप्लीकेशन से कनेक्ट करेंगे, स्मार्ट वॉच को कनेक्ट करेंगे उससे एप्लीकेशन से, सो आप Live Cricket Scores भी आप चेकआउट कर सकते हैं डायरेक्टली स्मार्ट वॉच पे ही। ये भी एक प्लस पॉइंट है। मेनली अगर आप क्रिकेट फैन हैं, अगर आप बिल्कुल Live Cricket Scores चेक करना चाहते हैं स्मार्ट वॉच से, तो उसको आप ऑप्शन में रख सकते हैं। और इसमें आपको heart rate monitoring sensor, blood oxygen measurement and साथ ही में इसमें आपको टेम्परेचर मेजरमेंट और स्लीप मॉनिटरिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। इसका जो यूजर इंटरफेस दिया गया बिल्कुल आपको लैग फ्री मिलने वाला है, बिल्कुल आप स्मूथ तरीके से इसका यूआई यूज कर पाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और ब्राइटनेस भी आपको एडिकेट मिल जाएगी, आउटडोर कंडीशन में इसको आराम से यूज कर पाएंगे, ऐसे कोई दिक्कत नहीं आएगी अगर आप इसको आउटडोर कंडीशन में यूज करते हैं तो। और इसमें आपको मिलने वाला है fifteen different sports modes and application से कनेक्ट करके आप सारे के सारे कस्टमाइजेशन भी कर पाएंगे। इसमें आपको मिलने वाला है watch faces multiple, music control का ऑप्शन, कैमरा कंट्रोल का ऑप्शन, अलग अलग आपको कस्टमाइजेशन मिल जाएंगे, एप्लीकेशन से आप एक्सेस कर पाएंगे, ये भी एक प्लस पॉइंट है। और साथ ही में इसका सबसे बड़ा प्लस पॉइंट यह है कि इसमें आपको मिलने वाला है फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट। तीस से चालीस मिनट में आपकी स्मार्ट वॉच बिल्कुल फुल चार्ज हो जाएगी। एंड इसको आप अप्रॉक्सीमेटली अगर आप हैवी यूसेज करते हो तो तीन से चार दिन का आपको बैटरी लाइफ मिल जाएगा। नॉर्मल यूसेज पे आराम से पांच से छह दिन का बैटरी लाइफ निकाल देगा। बैटरी पार्ट को लेकर मुझे कोई दिक्कत नहीं लगी एज सच। और इसमें आपको एक बिल्ट इन गेम भी मिल जाएगा, टैप टैप करके आप गेम को आराम से टाइम पास के लिए खेल भी सकते हैं। इसमें आपको I P six seven waterproof feature मिलने वाला है, पानी के स्प्लैशेस लगते हैं, स्वेट आते हैं, अगर आप थोड़ी देर तक अंडर वाटर भी जाएंगे तो ऐसा कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। अगर आपको बिल्कुल लैग फ्री स्मूथनेस के साथ यूजर इंटरफेस आपको चाहिए, अच्छा लुक एंड फील चाहिए, मल्टीपल आपको स्पोर्ट्स मोड चाहिए, एप्लीकेशन का सपोर्ट चाहिए, फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन चाहिए, इसको आप डेफिनेटली ऑप्शन में रख सकते हैं।
Coming to the second on the list we have boAt Xtend smart watch. इसका प्राइस है अप्रॉक्सीमेटली थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज, लेकिन आराम से ये कभी भी डील्स आती है नॉर्मल डेज पे भी इसको आप आराम से थ्री थाउजेंड रुपीज में ग्रैब कर सकते हैं। और जब आपको ये थ्री थाउजेंड रुपीज में मिले तभी इसको आप ऑप्शन में रखिएगा। थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज के हिसाब से थोड़ी बहुत ये ओवर प्राइस है। इसमें आपको मिलने वाला है बिल्कुल प्रॉपर 1.69 इंचेस का HD Display, मेटलिक आपको फ्रेम मिल जाएगा, साथ ही में इसमें आपको 22 mm के सिलिकॉन स्ट्रैप्स मिल जाएंगे। लुक एंड फील आपको इसमें बिल्कुल परफेक्ट मिलने वाला है। लुक फील से बिल्कुल कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं किया गया है। अच्छे आपको कलर कॉम्बिनेशन मिल जाएंगे smart watch में। और इसका प्लस पॉइंट ये है कि इसमें आपको बिल्ट इन एलेक्सा का फीचर मिलने वाला है। जैसे आप कनेक्ट करेंगे एलेक्सा से तो आप डायरेक्टली कमांड दे सकते हैं smart watch पे ही, तो डायरेक्टली ये कमांड्स एक्सेप्ट करके जो भी आउटपुट होगा आपको प्रॉपर तरीके से प्रोवाइड कर देगा। अगर आपको बिल्ट इन एलेक्सा का फीचर चाहिए इसको आप डेफिनेटली ऑप्शन में रख सकते हैं। साथ ही में इसमें आपको heart rate monitoring sensor, blood oxygen measurement, stress monitoring का ऑप्शन भी मिल जाएगा। 14 आपको डिफरेंट स्पोर्ट्स मोड्स मिल जाएंगे, एप्लीकेशन का सपोर्ट भी मिल जाएगा, एप्लीकेशन से कनेक्ट करके आप सारे के सारे कस्टमाइजेशन कर पाएंगे। और इसका जो यूजर इंटरफेस दिया गया आपको लग सकता है हल्का फुल्का थोड़ा बहुत आपको लैग लग सकता है, थोड़ा स्लो वर्क कर सकता है यूजर इंटरफेस, बहुत ज्यादा स्मूथनेस नहीं दी गई है, लेकिन फिर भी प्रॉपर तरीके से एक्सेसिबल है, ऐसे कोई दिक्कत तो नहीं आएगी, लेकिन आपको लग सकता है हाँ हल्का हल्का थोड़ा बहुत स्लो वर्क कर रहा है। और इसमें आपको 5 ATM water proof resistant feature भी मिल जाएगा। इसको आप डेफिनेटली स्विमिंग के टाइम में भी यूज कर पाएंगे थोड़ी देर तक, एंड अगर पानी के स्प्लैशेस लगते हैं, स्वेट आता है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और इसमें आपको अप्रॉक्सीमेटली 4 से 5 दिन का बैटरी लाइफ भी मिल जाएगा नॉर्मल यूसेज पे, हैवी यूसेज पे अप्रॉक्सीमेटली 3 दिन के आसपास बैटरी लाइफ ही निकाल देगा। सो अगर आपको बिल्ट इन एलेक्सा का फीचर चाहिए, मल्टीपल आपको स्पोर्ट्स मोड चाहिए, एप्लीकेशन का सपोर्ट चाहिए, लुक एंड फील से बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है, इसको भी आप ऑप्शन में रख सकते हैं। Now coming to the third on the list, लेकिन आपको ऐसा कंटेंट भाई देखना पसंद है और अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो यार लाइक तो बनता ही है, और चैनल पर नए होके भी आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत ही गलत बात है, सब्सक्राइब भी कर दीजिए। Thank you. बात करेंगे लिस्ट पे थर्ड नंबर पे we have boAt Blaze smart watch. इसका प्राइस है approximately thirty five hundred rupees. Mainly आपको एक बड़े डिस्प्ले की smart watch चाहिए। इसमें आपको 1.75 इंचेस का एच डी बिग डिस्प्ले मिल जाएगा, साथ ही में इसमें आपको 2.5D कर्व ग्लास भी मिल जाएगा, पूरा आपको मेटलिक फ्रेम मिलने वाला है, 22 mm का आपको सिलिकॉन स्ट्रैप्स भी मिल जाएंगे। सो मेनली आपको बिल्कुल एक आपके हाथों की कलाइयां बड़ी है, आपको एक बड़े डिस्प्ले का smart watch चीज को आप डेफिनेटली ऑप्शन में रख सकते हैं। इसमें प्लस पॉइंट ये है कि इसमें आपको क्विक एसएमएस और कॉल रिप्लाई का ऑप्शन दिया गया है। इसमें आपको कुछ बिल्ट इन रिप्लाईज हैं, उसको आप डायरेक्टली रिप्लाई कर सकते हैं। जैसे किसी का कॉल आ रहा है डायरेक्टली आप मैसेज सेंड कर सकते हैं उसको। तो ये एक प्लस पॉइंट, अगर कोई ऑप्शन चाहिए तो बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है, इसको आप कंसिडरेशन में रख सकते हैं। साथ ही इसमें आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिल जाएगा। 10-15 मिनट अगर आप चार्जिंग करेंगे smart watch को तो आराम से एक दिन के आसपास बैटरी लाइफ भी निकाल देगा। फुल चार्जिंग में अप्रॉक्सीमेटली आपको 4 से 5 दिन का बैटरी लाइफ मिल जाएगा और नॉर्मल यूसेज। 14 आपको डिफरेंट स्पोर्ट्स मोड्स मिलने वाले हैं, एप्लीकेशन का सपोर्ट मिल जाएगा। और इसमें आपको मिलने वाला है 3 ATM water resistant feature, पानी के स्प्लैशेस आते हैं, डस्ट लगता है, स्वेट आता है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अंडर वाटर इसको आप ज्यादा देर तक मत लेके जाइएगा, थोड़ी बहुत दिक्कत आ सकती है, लेकिन पानी आराम से झेल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इसमें भी। एंड अगर हम बात करेंगे इसके स्मूथनेस की, जो यूजर इंटरफेस का इसमें आपको स्मूथनेस दी गई, आपको अच्छा मिलने वाला है। बहुत ज्यादा परफेक्ट यूआई नहीं दिया गया है, लेकिन फिर भी आपको अच्छे तरीके से इसको आप यूज कर पाएंगे, ऐसे कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। बिल्कुल आप लैग फ्री नहीं बोल पाएंगे, हाँ आपको लगेगा हल्का सा थोड़ा बहुत कंपेरेटिवली स्लो वर्क कर रहा है, लेकिन इसमें आपको अच्छा यूजर इंटरफेस भी मिल जाएगा, प्रॉपर आपको ब्राइटनेस मिल जाएगा आउटडोर कंडीशन में भी। सो मेनली आपको बड़े डिस्प्ले की smart watch चाहिए, क्विक रिप्लाईज का आपको ऑप्शन चाहिए एंड अच्छा लुक एंड फील चाहिए, इसको आप डेफिनेटली ऑप्शन में रख सकते हैं।
Now coming to the fourth on the list we have boAt Matrix smart watch. इसका प्राइस है अप्रोक्सीमेटली फोर थाउजेंड रुपीज और इसमें आपको बिल्कुल परफेक्ट 1.65 इंचेस का आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलने वाला है। साथ ही में इसमें आपको 2.5D कर्व ग्लास मिल जाएगा। लुक एंड फील से बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज नहीं किया गया। मेटलिक आपको डिजाइन मिल जाएगा बॉडी का। 20 एमएम का आपको सिलिकॉन स्ट्रैप्स मिल जाएंगे। मैं इसको पर्सनली काफी टाइम से यूज कर रहा हूं, मुझे ऐसा कोई दिक्कत नहीं आई है। मेनली आपको बिल्कुल उभरा उभरा प्रॉपर आपको ब्राइट डिस्प्ले चाहिए। एमोलेड डिस्प्ले जो दिया गया है बिल्कुल परफेक्ट तरीके से वर्क करता है। आउटडोर कंडीशन में भी इसको आराम से यूज कर पाएंगे, विजिबिलिटी पार्ट में कोई दिक्कत नहीं है। और इसमें आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी ऑप्शन मिल जाएगा। और अगर आप ऑलवेज ऑन डिस्प्ले ऑन रखेंगे तो बैटरी आपको अप्रॉक्सीमेटली दो से ढाई दिन निकालेगा, दो से तीन दिन के आसपास आपको बैटरी लाइफ मिल जाएगा अगर आप ऑलवेज ऑन डिस्प्ले ऑन करेंगे तो। अगर आप नॉर्मल यूसेज करते हैं, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले बंद करते हैं, तो आराम से ये चार से पांच दिन के आसपास हैवी यूसेज पे बैटरी लाइफ निकाल देगा। बैटरी भी इसमें आपको बिल्कुल तगड़ी मिलने वाली है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और इसमें आपको इलेवन स्पोर्ट्स मोड्स मिलने वाले हैं। मेरे हिसाब से थोड़े बहुत ज्यादा स्पोर्ट्स मोड देने चाहिए थे, लेकिन इसमें आपको मैनेजेबल इलेवन स्पोर्ट्स मोड्स मिल जाएंगे। साथ ही में एप्लीकेशन का सपोर्ट भी मिल जाएगा, उससे कनेक्ट करके आप music control, camera control, watch faces, multiple आपको ऑप्शंस मिलने वाले हैं। जितनी भी आप ट्रैकिंग एक्टिविटीज करते हैं आप बिल्कुल ट्रैक आउट कर सकते हैं इनसे। और जितनी भी आपको smart watch बता रहा हूँ ना boat की, जितनी भी मैं आपको smart watch बता रहा हूँ हमारी लिस्ट में, किसी भी आपको बिल्ट इन जीपीएस तो नहीं मिलने वाला है। एक्यूरेसी अगर आप एप्लीकेशन पास से कनेक्ट करेंगे और एप्लीकेशन में अगर आप जीपीएस ऑन करेंगे तो आपको ऑलमोस्ट एक्यूरेसी देखने को मिलेगी। अगर आप बिना जीपीएस के यूज करते तो आपको थोड़ी बहुत फ्लक्चुएशन सारी की सारी smart watch में जो भी आप ट्रैकिंग एक्टिविटीज करते हैं, भले वो स्पोर्ट्स मोड्स की हो जाए, उसमें आपको हल्की फुल्की थोड़ी बहुत फ्लक्चुएशन देखने को मिल सकती है। बहुत ज्यादा परफेक्ट एक्यूरेसी नहीं है फिर भी आपको, लेकिन मैनेजेबल अगर आप fitness फ्रीक हैं तो हल्की फुल्की आपको फ्लक्चुएशन देखने को मिल सकती है सारे के सारे smart watch पे, जो कि मैं आपको boat की बता रहा हूं। और इसमें भी आपको वाटर प्रूफ रेजिस्टेंट फीचर मिल जाएगा, पानी के अंदर ले जाएंगे, स्प्लैशेस लगते हैं, स्वेट आता है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आराम से ये पानी झेल जाएगी। सो अगर आपको मेनली एक अच्छा लुक एंड फील का डिस्प्ले चाहिए एंड इसके यूजर इंटरफेस की बात करेंगे, आपको अच्छा मैनेजेबल यूआई मिल जाएगा। बहुत ज्यादा परफेक्ट स्मूथनेस नहीं है, लेकिन फिर भी आपको ऐसा कोई लैग फील नहीं होगा, प्रॉपर तरीके से आप एक्सेस कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं लगी मुझे इसकी यूआई को लेके भी। सो इसको भी आप डेफिनेटली ऑप्शन में रख सकते हैं अगर आपको एक एमोलेड डिस्प्ले का, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन चाहिए तो। Coming to the final on the list, fifth on the list we have boAt Primia smartwatch. इसका प्राइसिंग है अप्रॉक्सीमेटली फोर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज, लेकिन क्या प्राइस पॉइंट ऑलमोस्ट क्या फ्लक्चुएट होते रहते हैं boat ब्रांड की तरफ से। सो मैंने सारे के सारे पॉसिबल लिंक्स दे दिए हैं डिस्क्रिप्शन पार्ट में, वहां पे जाके आप चेकआउट करके सारी की सारी smart watch का करंट प्राइस भी आप चेकआउट करके देख सकते हैं। और अगर आपको बिल्कुल एक राउंड डिस्प्ले की smart watch चाहिए, इसमें आपको बिल्कुल प्रॉपर वन पॉइंट थ्री नाइन इंचेस का आपको राउंड एमोलेड डिस्प्ले मिल जाएगा, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के साथ आता है, पूरी आपको मेटलिक बिल्ड मिल जाएगी, स्टर्डी आपको लुक एंड फील मिल जाएगा smart watch में, एंड ट्वेंटी एम एम के आपको लेदर स्ट्रैप्स मिलने वाले हैं। अगर आपको एक लेदर स्ट्रैप की smart watch चाहिए, बिल्कुल आपको कूल स्टर्डी आपको लुक एंड फील की बड़ी डिस्प्ले की आपको राउंड smart watch चाहिए, इसको आप डेफिनेटली ऑप्शन में रख सकते हैं। इसका प्लस पॉइंट यह है कि इसमें आपको मिलने वाला है ब्लूटूथ कॉलिंग का फीचर। boat की ये पहली smart watch है जिसमें आपको ब्लूटूथ कॉलिंग का फीचर मिलने वाला है, सही तरीके से वर्क करता है। अगर आप घर के अंदर आराम से शांत एनवायरनमेंट में बैठे हुए हैं, आराम से इसका जो माइक्रोफोन है सही तरीके से वर्क करता है, सामने वाला फोकस भी आपको सुन पाएगा, स्पीकर इसका आपको एडिकेट मिल जाएगा। अगर आप शांत एनवायरनमेंट में हैं तो आराम से आप ब्लूटूथ कॉलिंग कर पाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और इसमें आपको मिलने वाला है heart rate monitoring sensor, blood oxygen measurement, sleep monitoring, stress monitoring का ऑप्शन, वॉइस असिस्टेंट का फीचर भी मिल जाएगा। आप सिंपली टैप करके गूगल असिस्टेंट जो फीचर है आप आईफोन यूज करते हो उस हिसाब से इसको आप यूटिलाइज कर सकते हैं, ये भी एक प्लस पॉइंट है।
और इसमें आपको 11 डिफरेंट स्पोर्ट्स मोड्स मिलने वाले हैं। एप्लीकेशन का सपोर्ट भी मिल जाएगा, पूरे आप प्रॉपर कस्टमाइजेशन कर पाएंगे एप्लीकेशन पार्ट से ही, watch फेस चेंज कर पाएंगे, music control, camera control, multiple आपको ऑप्शंस मिल जाएंगे। और इसमें आपको I P six seven water and sweat resistant feature मिलने वाला है, dust resistant feature. Under water इसको मत लेके जाइएगा मेरे हिसाब से, क्योंकि इसमें आपको लेदर स्ट्रैप मिलने वाला है, बिल्ट इन आपको स्पीकर मिल जाएगा, तो खराब होने के चांसेस हैं, लेकिन पानी के स्प्लैशेस लगते हैं, स्वेट आता है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और अगर आप ब्लूटूथ कॉलिंग का फीचर यूज करते हो तो आराम से ये लगभग डेढ़ से दो दिन का बैटरी लाइफ निकाल देगा, अगर आप बिल्कुल हैवी ब्लूटूथ कॉलिंग करते हैं तो। और अगर आप नॉर्मल यूसेज करते हैं, ब्लूटूथ कॉलिंग का फीचर यूज नहीं करते, तो अप्रॉक्सीमेटली चार से पांच दिन का आराम से बैटरी लाइफ निकाल देगा। सो मेनली आपको एक ब्लूटूथ कॉलिंग का फीचर चाहिए, लुक एंड फील से कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है, टफनेस आपको चाहिए बिल्कुल बॉडी में, इसको भी आप ऑप्शन में रख सकते हैं अगर आपको एक ब्लूटूथ कॉलिंग की smart watch चाहिए, राउंड डिस्प्ले चाहिए आपको तो। सर ये तो हो गए सारे के सारे smart watch boat की तरफ से मैंने आपको बता दिया, कम प्राइसिंग से लेकर ऊपर वाली प्राइसिंग तक। अब आप पे डिसीजन मैटर करता है कि आपको कौन सा डिस्प्ले चाहिए, राउंड चाहिए, रेक्टेंगल चाहिए, स्ट्रैप कैसा चाहिए, आपको बड़ा डिस्प्ले चाहिए, या आपको ओवरऑल जो फीचर्स है कैसे चाहिए, सब आपको बता दिया हुआ। सब में अलग अलग पर्पस दिए गए हैं smart वॉचेस में, सारे के सारे पॉसिबल लिंक्स भी दे दिए मैंने डिस्क्रिप्शन पार्ट में, वहां पे जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। एंड अगर अभी भी कुछ दिक्कत हो, कुछ पूछना हो आपको, कमेंट सेक्शन में पूछिए, I will try my best to help you out with that. So this is all about the 5 best smartwatches by boAt brand. Hope you like this one, and as I told you, if you're new to our channel, kindly subscribe our channel, hit the like button, comment, share as much as possible, so we can make more good stuff for you all. So thank you for watching this one and see you in the next video. Thank you.